हेलो दोस्तों, मैं Sneha फिर से welcome करती हूँ आपका अपने चैनल Snehaarvind cook book में। तो आज बना लेते हैं हम एक बहुत ही फेमस राजस्थान की vada recipe, जिसे Kalmi vada कहते हैं। Kalmi vada बेसिकली बहुत ही क्रिस्पी सा और अंदर से एकदम सॉफ्ट दाल का वड़ा होता है, जिसे आप कभी भी अपने घर में बना सकते हैं। सुबह के नाश्ते में, शाम की चाय के साथ, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा और साथ में बड़ों को भी बहुत पसंद आएगा। और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर से सपोर्ट कीजिएगा। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं Kalmi vada बनाने के लिए। हम यहाँ पे एक कप सोक्ड चना दाल ले रहे हैं, जिसे हमने पाँच छः घंटे के लिए पहले ही सोक करके रख दिया था। ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है और ये जो ब्लैक ब्लैक ग्रेनुअल्स है, ये चने के ग्रेनुअल्स है, क्योंकि ये चने से पिसवाई हुई दाल है, पैकेट वाली दाल नहीं है। तो अब हम इसको ग्राइंडर में डाल लेते हैं और ग्राइंडर में डाल के हम इसका दरदरा पेस्ट बनाएंगे। उससे पहले हम इसमें वन टेबल स्पून जीरा और अपने टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे। आप चाहें तो इसी टाइम यहाँ पे हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं और फ्रेश अदरक डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं। और इस तरीके से हमारी दाल को पीस लेंगे। आप देख सकते हैं कि ये इस तरीके से दाल के ग्रेनुअल्स इसमें अभी दिखाई दे रहे हैं। तो अब हम इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इस तरीके से सारा दाल का पेस्ट हम एक बोल में निकाल लेंगे और अब हम इसमें ऐड करना स्टार्ट करेंगे सूखे मसाले। तो वन टेबल स्पून हमने यहाँ पे सौंफ डाली है, ये बहुत ज़रूरी है। हाफ टी स्पून हम यहाँ पे काली मिर्च पाउडर का यूज़ करेंगे। हाफ टी स्पून हम यहाँ पे सौंठ पाउडर डाल रहे हैं, जिंजर पाउडर। हाफ टी स्पून हमने यहाँ पे गरम मसाला भी डाला है। साथ में वन फोर टी स्पून हम यहाँ पे हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून हम यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर का यूज़ कर रहे हैं। लास्ट में हम डालेंगे वन टेबल स्पून का राउंड धनिया पाउडर और सभी को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। देखिए, अगर आपने फ्रेश अदरक डाली है तो आप सौंठ का पाउडर स्किप कर दीजिएगा और हरी मिर्च डाली है तो लाल मिर्च अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। फिर एक कटोरी के ऊपर हम इस तरीके से एक कॉटन का कपड़ा रखेंगे और इसको करेंगे गीला और अब हम इसके ऊपर बनाना स्टार्ट करेंगे हमारे वड़े। देखिए, कलमी वड़े ना साइज़ में काफ़ी बड़े-बड़े होते हैं और सभी वड़े ऑलमोस्ट सेम साइज़ के होते हैं, मतलब कोई भी वड़ा छोटा बड़ा नहीं होता है। तो इसलिए हम यहाँ पे कटोरी का यूज़ करते हैं और साइड्स भी इसकी बिल्कुल सेम होती है, इक्वल होती हैं, तो इसलिए हम यहाँ पे कटोरी पे बनाएंगे, क्योंकि इतने बड़े-बड़े वड़े हम हाथ पे तो बना नहीं पाएंगे। तो इस तरीके से कटोरी पर हम इवन साइज़ के वड़े बना के तैयार करेंगे और फिर इनको फ्राई करेंगे मीडियम हॉट ऑयल में। देखिए, बहुत ठंडे तेल में नहीं डालेंगे, नहीं तो सारा तेल पी जाएंगे और बहुत ऑयली हो जाएंगे। और गरम में डाल देंगे तो आउटर लेयर फटाफट से इसकी बिल्कुल ब्राउन सी हो जाएगी और अंदर से ये एकदम कच्चे रह जाएंगे। तो हमें ऐसा नहीं करना है, मीडियम हॉट ऑयल में डालेंगे और सेवेंटी टू एट्टी परसेंट ही हम इनको अभी कुक करेंगे, क्योंकि ये डबल फ्राइंग मेथड से बनते हैं। तो इस तरीके से हम इनको सेवेंटी टू एट्टी परसेंट cook करके निकाल लेंगे और अब हम इनको कट करेंगे। देखिए, कट करके और इस तरीके से लंबे लंबे पीसेस बनाएंगे। ये देखिए, अंदर से थोड़े से हल्के कच्चे हैं, तो इसलिए अब हम इनको इस तरीके से लंबा लंबा कट करके वापस से फ्राई करेंगे। तो ये देखिए, ये हमारे सारे वड़े कट हो चुके हैं।
अब हम इनको दोबारा से ऑयल में डालेंगे और अच्छे से अब क्रिस्पी फ्राई करेंगे। इससे क्या होता है कि अब अंदर से भी ये हल्के से अच्छे से फ्राई हो जाएंगे और बाहर से भी ये क्रिस्पी फ्राई हो जाएंगे। और इसी तरीके से हम हमारे सारे वड़े बना के रेडी कर लेंगे और फिर इनको सर्व करेंगे गर्मा गर्म चाय के साथ, हरे धनिए की चटनी के साथ, और नहीं तो सिर्फ सॉस के साथ भी सर्व करेंगे तो ये सबको बहुत ही पसंद आएंगे। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आप ये वड़े कब बना रहे हैं और अगर आपने बनाए हैं तो आपके कैसे बने हैं। Thank you so much for watching. मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.